नमस्कार प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ class eighth chapter one NCERT maths का, जिसका नाम है आपका परिमेय संख्या। इंग्लिश में बोलते हैं प्यारे बच्चों रेशनल नंबर। इसमें हम बेसिक introdaction करेंगे पूरा हल, और उसके बाद अपन प्रश्नावली एक पॉइंट एक एक्सरसाइज वन पॉइंट वन भी सोल्व करेंगे पूरी। ठीक है प्यारे बच्चों, सबसे पहले किसी भी चैप्टर को पढ़ने से पहले उसका बेसिक समझ लेना चाहिए प्यारे बच्चों। आप एट्थ क्लास के बच्चे हो, स्टूडेंट हो, आपको एट्थ क्लास में पूरा बेसिक मैथ्स है, आपको एट्थ में का मैथ्स पूरा कर लेना चाहिए, ताकि आपको जो बोर्ड एग्जाम दोगे टेंथ का ट्वेल्थ का, तो वहाँ आपको बहुत ही सपोर्ट मिलेगा। आइए अपन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले introdaction समझते हैं, समझते हैं, परिचय समझते हैं कि पहले संख्याएं संख्याएं क्या होती है, संख्या कितने प्रकार की होती है। ठीक है प्यारे बच्चों, सबसे पहले समझेंगे अपन पूर्ण संख्या। क्या लिखता हूँ मैं? पूर्ण संख्या। इंग्लिश में बोलते हैं प्यारे बच्चों होल नंबर। क्या बोलते हैं? होल नंबर। वह संख्याएं जो कहाँ से स्टार्ट होती है प्यारे बच्चों? ज़ीरो से। पूर्ण संख्या की स्टार्टिंग कहाँ से होती है? ज़ीरो से। ज़ीरो वन टू थ्री कहाँ तक जाती है प्यारे बच्चों? अनंत तक जाती है। वे संख्याएं जो ज़ीरो से स्टार्ट होती है, ज़ीरो से प्रारंभ होती है और अनंत तक जाती है, उन्हें अपन बोलते हैं पूर्ण संख्या। क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों? पूर्ण संख्या। समझ गए होंगे आप पूर्ण संख्या किन्हें कहते हैं। वन टू थ्री फोर सभी संख्या क्या होती है? पूर्ण संख्या कहलाती है, जो आपकी एक से अनंत तक चलती है। इसमें माइनस की संख्या नहीं होती है। इंग्लिश में बोलते हैं होल नंबर। उसके बाद सेकंड नंबर पे प्यारे बच्चों आपका प्राकृत संख्या। दूसरी क्या होती है आपकी? प्राकृत संख्या। प्राकृत संख्या बोलते हैं प्यारे बच्चों इंग्लिश में नेचुरल नंबर। क्या बोलते हैं? N A T U R A L N U M B E R, natural number. वे संख्याएं जो एक से पूर्ण संख्या ज़ीरो से स्टार्ट होती है, प्राकृत संख्या कहाँ से होती है? एक से स्टार्ट होती है। एक दो तीन वन टू थ्री फोर कहाँ तक जाती है प्यारे बच्चों? आपकी अनंत तक जाती है। ये इसका चिन्ह का मतलब है अनंत। ठीक है प्यारे बच्चों, संख्या क्या होती है? जो एक से चलती है तो अनंत तक जाती है, वो संख्या क्या होती है? प्राकृत संख्या होती है। प्यारे बच्चों आपकी ज़ीरो प्राकृत संख्या नहीं है, ज़ीरो क्या आपकी पूर्ण संख्या है। ठीक है प्यारे बच्चों, एक प्राकृत संख्या भी है और पूर्ण संख्या भी है। ज़ीरो आपकी प्राकृत संख्या में ज़ीरो शामिल नहीं होता है। उसके बाद अपन लेते हैं सम संख्या। थर्ड है प्यारे बच्चों आपकी क्या होती है? सम संख्या। सम संख्या को इंग्लिश में बोलते हैं इवन नंबर। क्या होती है प्यारे बच्चों? सम संख्या, even number, N U M B E R. वे संख्या जिनका इकाई अंक, इकाई अंक क्या होना चाहिए प्यारे बच्चों? इकाई अंक, इकाई अंक क्या हो? ज़ीरो दो चार छः आठ। जिन संख्याओं का इकाई अंक ज़ीरो दो चार छः आठ हो, वो सभी संख्या क्या कहलाती है? आपकी सम संख्या कहलाती है। ठीक है प्यारे बच्चों, समझ रहे हो ना आप? जैसे कि अपन उदाहरण लेते हैं तीन सौ आठ, छः सौ आठ। छः सौ आठ क्या है आपकी सम संख्या है, क्योंकि इसका इकाई अंक क्या है आपका एट है। क्या है बच्चों? एट है। वह संख्या इनका इकाई अंक है zero two four six eight हो, वो क्या कहलाती है? सम संख्या कहलाती है। जैसे कि आप लिखते हैं थर्टी फोर, ये भी क्या आपकी सम संख्या है, क्योंकि इसका इकाई अंक क्या है? फोर है, तो फोर है। ठीक है प्यारे बच्चों, उसके बाद आता है आपका फोर नंबर पे आती है प्यारे बच्चों आपकी विषम संख्या। विषम संख्या को बोलते हैं ओड नंबर। विषम संख्या इंग्लिश में बोलते हैं ओड नंबर। वे संख्या है जिनका इकाई अंक, ठीक है प्यारे बच्चों, जिनका इकाई अंक, इकाई अंक क्या हो, ये इनको छोड़ दीजिए, वन थ्री फाइव सेवन और नाइन, जिनका इकाई अंक क्या हो आपका one three five seven nine हो, वे सभी संख्या क्या कहलाती है आपकी विषम संख्या ओड नंबर कहलाती है। जैसे अपन एग्जांपल में लेते हैं छः सौ दो, सॉरी छः सौ वन, छः सौ तीन, उसके बाद थ्री ले लीजिए आप, थर्टी थ्री ले लीजिए, थर्टी नाइन ले लीजिए, ये सभी क्या है विषम संख्या है, ओड नंबर है, जिनका इकाई अंक क्या हो zero sorry one three five seven nine, एक तीन पाँच सात नौ हो, वही संख्या से ये सभी संख्या कहलाती है आपकी विषम संख्या कहलाती है। उसके बाद आता है प्यारे बच्चों आपका पूर्णांक। पाँच नंबर पे आता है पूर्णांक। पूर्णांक वे संख्या होती है प्यारे बच्चों जिन्हें अपन क्या कर सकते हैं, इंटीजर नंबर, संख्या रेखा पर दर्शा सकते हैं। वे सभी संख्या जिन्हें अपन क्या संख्या रेखा पर दर्शा सकते हैं वे कहलाते हैं सभी पूर्णांक। इसमें आपकी माइनस भी आती है प्लस भी आती है। जैसे आपकी ज़ीरो संख्या कहाँ से स्टार्ट होती है, ज़ीरो से, तो इधर की साइड चलता है आपका plus one two three four, कहाँ तक चलेगा आपका अनंत तक चलेगा। और इधर क्या चलेगा minus one minus two minus three, कहाँ तक जाएगा आपका ये भी अनंत तक जाएगा माइनस में। ठीक है बच्चों, ऐसी संख्या है जिसमें आपका माइनस भी शामिल हो, प्लस भी शामिल हो, जीरो भी शामिल हो, उसे बोलते हैं अपन पूर्णांक। उन संख्याओं को क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, पूर्णांक कहते हैं, जिनमें आपकी सम सॉरी क्या जीरो माइनस और प्लस की सभी संख्याएं होती हैं, उन्हें क्या बोलते हैं अपन पूर्णांक कहते हैं। पूर्णांक दो प्रकार के होते हैं प्यारे बच्चों, एक होता है आपका धनात्मक पूर्णांक, क्या होता है धनात्मक पूर्णांक, पॉजिटिव इंटीजर नंबर, क्या होता है पॉजिटिव इंटीजर नंबर। अब आपको प्रश्न को पढ़कर ही समझ में आ रहा होगा कि जिसमें आपकी क्या हो प्लस की संख्या हो, सभी सभी क्या हो प्लस की संख्या हो, उन्हें क्या बोलते हैं अपन धनात्मक पूर्णांक कहते हैं, जिसमें आपकी क्या चलती है सारी संख्या क्या चलती है प्लस की रहती है। उसके बाद आपका होता है एक ऋणात्मक पूर्णांक, क्या होता है ऋणात्मक पूर्णांक। ऋणात्मक पूर्णांक मतलब नेगेटिव, क्या होता है आपका नेगेटिव Integer number, integer number. इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, आपकी माइनस की चलती है, कहाँ से minus one, minus two, minus three, minus four, कहाँ तक जाती है, अनंत तक जाती है। ऋणात्मक पूर्णांक जिसमें आपकी ऋणात्मक संख्या हो, ऋण की मतलब माइनस वाली संख्या हो, उन्हें क्या बोलते हैं अपन, ऋणात्मक पूर्णांक कहते हैं। अब अपन आते हैं मेन पॉइंट जो है आपका परिमेय संख्या क्या होती है, परिमेय और अपरिमेय संख्या क्या होती है। परिमेय संख्या रेशनल नंबर, परिमेय संख्या T I O N A L, rational number. प्यारे बच्चों ऐसी संख्या है जिन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं। लिख देता हूं मैं आपको यहाँ परिभाषा डेफिनेशन। ऐसी संख्याएं जिन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, वे सभी संख्याएं क्या होती है आपकी परिमेय संख्या कहलाती है, परिमेय संख्या कहलाती है। यहाँ आपका Q not is equal to नहीं होना चाहिए ज़ीरो। जो आपका हर होता है बटे में संख्या होती है वो क्या नहीं होनी चाहिए, जीरो नहीं होनी चाहिए। आपकी सभी संख्याएं क्या होती है, परिमेय संख्या होती है। बस आपको क्या करना है कि बटे में क्या नहीं होना चाहिए, आपका ज़ीरो नहीं होना चाहिए। जैसे कि आपका वन है, क्या लिखते हैं अपन वन। एग्जाम्पल बता देता हूँ मैं आपको, एग्जाम्पल समझ में आ जाएगा परिमेय संख्या किसे कहते हैं। वन है तो अपन पी बटा क्यू मतलब अंश बटा हर के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि वन के अपन में अपन क्या लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं। जीरो है तो जीरो के अपन में क्या लिख सकते हैं अपन, वन लिख सकते हैं। माइनस फाइव है तो माइनस फाइव के अपन में भी क्या लिख सकते हैं अपन, three. Minus two upon minus three, ये भी सभी क्या है, परिमेय संख्या है। ठीक है प्यारे बच्चों, बस आपका क्या हर में जीरो नहीं होना चाहिए। सभी संख्या क्या होती है, परिमेय संख्या कहलाती है आपका, जिसमें हर में जीरो नहीं होना चाहिए, Q not is equal to zero होना चाहिए। उसके बाद लेते हैं अपन दोस्त प्यारे बच्चों, आपका लास्ट पॉइंट है अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या जो आपकी होती है इरेशनल नंबर, इंग्लिश में बोलते हैं इरेशनल नंबर। ऐसी परिमेय संख्या जिन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में नहीं व्यक्त कर सकते हैं, वो सभी क्या होती है आपकी अपरिमेय संख्या होती है। जैसे कि आपकी अंडर रूट टू, क्या है अंडर रूट टू। एग्जाम्पल लिखता हूँ मैं प्यारे बच्चों, अंडर रूट टू आपका क्या है, एक अपरिमेय संख्या जिसे आप करनी से बाहर नहीं निकाल सकते इस करनी दो को। उसके बाद अपन लेते हैं करनी तीन, अंडर रूट थ्री। उसके बाद है प्यारा आपको three plus under root two, ये आपकी थ्री परिमेय संख्या है, लेकिन इसमें ऐड क्या हो रहा है आपका अंडर रूट टू हो रहा है, तो three plus under root two ये भी क्या हो गया आपकी अपरिमेय संख्या हो गई। पाई, पाई भी एक अपरिमेय संख्या होती है प्यारे बच्चों, पाई का अपन सोल्व करते हैं तो ये अनंत तक जाता रहता है, कभी भी सोल्व नहीं होता है। पाई का मान होता है बाईस upon seven, twenty two upon seven, बाईस बट्टे सात। उसके बाद आपका थ्री पाई फोर पाई लेंगे, वो भी क्या रहेगी, अपरिमेय संख्या ही रहेगी।
सिक्स करनी थ्री है, तो ये भी आपका क्या है प्यारे बच्चों, अपरिमेय संख्या, जिन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, जिन्हें हम करनी से बाहर नहीं निकाल सकते, वो सभी क्या होती है, अपरिमेय संख्या कहलाती है। तो प्यारे बच्चों ये आप पूरा बेसिक समझ गए होंगे कैसे क्या करते हैं अपन। पूर्ण संख्या आपकी होती है जीरो से स्टार्ट, प्राकृत संख्या होती है एक से अनंत तक जाती है, सम संख्या जिसका इकाई अंक जीरो दो चार छः आठ हो उन्हें क्या बोलते हैं अपन, इक्का सम संख्या बोलते हैं। उसके बाद विषम संख्या ओड नंबर होता है आपका, जिनका इकाई अंक है one three five seven nine एक तीन पाँच सात नौ हो, तो वो क्या कहती है विषम संख्या। पूर्णांक जिसमें आपका प्लस भी रहता है, माइनस भी रहता है, जीरो भी रहता है, सभी रहता है। पूर्ण धनात्मक पूर्णांक होता है प्यारे बच्चों जिन पे प्लस की संख्या होती है, ऋणात्मक पूर्णांक जिसमें आपकी माइनस की संख्या होती है। उसके बाद मेन टॉपिक आपका जो पार्ट का नाम है परिमेय संख्या। ऐसी संख्या जिन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, वे सभी संख्या कहलाती है परिमेय संख्या कहलाती है। यहाँ आप सबके बटे में अपन एक लिख सकते हैं, कुछ भी संख्या ले लीजिए, बस आपका हर में ज़ीरो नहीं होना चाहिए। उसके बाद अपरिमेय संख्या जो अपन करनी अंडर रूट में हो, पाई हो, ये सभी संख्या क्या कहलाती है आपकी अपरिमेय संख्या कहलाती है। फिर बच्चों आप बेसिक समझ गए होंगे। अब बढ़ते हैं अपन क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 1.1 की तरफ। एक्सरसाइज 1.1 है प्यारे बच्चों आपकी। एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है प्यारे बच्चों की उचित गुणधर्मों के प्रयोग से निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि माइनस दो बटा तीन गुणा three upon five plus five upon two minus three upon five multiply one upon six. इस सवाल को आपको सोल्व करना है। सबसे पहले क्या होता है प्यारे बच्चों कि इसमें आपका माइनस है, गुणित है, प्लस है, माइनस है और गुणित है। तो सबसे पहला होता है प्यारे बच्चों आपके नियम के अनुसार भागित, उचित गुणधर्मों के प्रयोग से करना है। सबसे फर्स्ट स्टेप क्या होती है, सबसे पहले क्या करते हैं, भाग करते हैं। उसके बाद होता है प्यारे बच्चों आपका गुणा। सेकंड स्टेप में क्या करते हैं अपन, गुणा करते हैं। उसके बाद होता है आपका माइनस थर्ड स्टेप में, और फिर क्या करते हैं अपन प्लस। ये आपकी फोर स्टेप होती है। ठीक है प्यारे बच्चों, अब इस सवाल में आपका जहाँ पे भाग नहीं है, मान लो इस सवाल में आपका क्या नहीं है, भाग नहीं है, तो अपन क्या करेंगे, गुणे से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, गुणा करना है। तो गुणा कहाँ पे है प्यारे बच्चों, एक तो यहाँ है और एक यहाँ पे। इन दोनों संख्याओं को क्या करना है, आपको गुणा करना है। अब गुणे का नियम क्या होता है, मल्टीप्लाई का नियम क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ कि अंश का अंश में और हर का हर में गुणा हो जाता है। पहले गुणा कर लेंगे अपन चिन्हों का। यहाँ आपका माइनस और तीन बटा पाँच किसका आपका थ्री अपॉन फाइव प्लस का है, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों आपका माइनस हो जाएगा। अब मल्टीप्लाई करेंगे, दो का तीन में करेंगे कितना जाएगा, दो तिया छः, ठीक है प्यारे बच्चों, और तीन का पाँच में करेंगे कितना जाएगा आपका फिफ्टीन हो जाएगा। हो गया। प्लस पाँच बटा दो आपका कुछ भी नहीं है, गुणा जोड़ अपन बाद में करेंगे, हो गया। अब इन दोनों का गुणा करेंगे तो ये माइनस और ये प्लस क्या होगा आपका प्यारे बच्चों, माइनस हो गया। तीन का एक में गुणा करेंगे, तीन एकम तीन, अपॉन में क्या है पाँच का छः में करेंगे, पाँच छः के तीस, हो गया प्यारे बच्चों। अब आपको यहाँ पे एक सोल्व कर लेना है कि आप डिवाइड कर लीजिए, काट लीजिए, तो आपकी संख्या छोटी हो जाएगी और सरल आपका सवाल सरल हो जाएगा, इजी हो जाएगा। कैसे, तीन और दस तीस को अपन इससे काट सकते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री टेन ज़ा थर्टीन। ठीक है प्यारे बच्चों, थर्टीन। यहाँ पे अभी अपन तीन से काट सकते हैं, तीन दूनी छः और तीन पाँच पंद्रह, मतलब अपने तीन का भाग तीन में दिया, तीन के भाग तीस में दिया, ऐसा कैसे तीन का भाग छः में दिया, तीन के भाग पंद्रह में दिया। तो आपका जो बचा वो लिख लेंगे माइनस का two upon five plus five upon two minus one upon ten. ठीक है प्यारे बच्चों, अब यहाँ पे मैं आपको सबसे सरल स्टेप बताने वाला हूँ जिससे आप सीख जाओगे। कुछ भी मत कीजिए, इन दोनों पदों को हल कर लीजिए पहले। दोनों को हल करेंगे तो कैसे करते हैं ध्यान समझना। प्लस और माइनस क्या होता है, परिमेय संख्याओं की जोड़ और घटाव का नियम क्या होता है, हर का हर में गुणा करना है आपको। पाँच का दो में गुणा करेंगे आपका हर आ जाएगा, कितना जाएगा, पाँच दूनी दस। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, दो का दो में करेंगे तो यहाँ माइनस है तो अपन क्या लिख देंगे माइनस चार प्लस पाँच का पाँच में करेंगे पचम पच्चीस। सिर्फ दो स्टेप करिए अपन ने, इन दोनों को हल किया। अब माइनस वन अपॉन टेन ऐसा कैसे लिख दिया अपन ने, समझ गए। हर का हर में गुणा किया दस आ गया आपका पंद्रह दस। फिर क्रॉस गुणा करेंगे, दो का दो में किया माइनस का चार प्लस पाँच का पाँच में किया पचम पच्चीस। अब यहाँ माइनस प्लस अब तक माइनस होता है, घटता है, कितना हो जाएगा पच्चीस में से चार गया तो ट्वेंटी वन अपॉन में क्या आपका टेन माइनस क्या आपका वन अपॉन टेन। ठीक है ना प्यारे बच्चों, अब आपका हर समान है यहाँ पे, यहाँ पे भी दस है और यहाँ पे भी, यदि हर समान हो तो अपन हर ऐसा कैसे लिख देते हैं और ऊपर की संख्या क्या है इक्कीस माइनस दस सॉरी वन, क्या आ गया इक्कीस माइनस वन। यदि आपका हर समान है तो ऐसा कर सकते हैं आप डायरेक्ट। अब इक्कीस में से दस, इक्कीस में से एक गया, कितना बचा आपका बीस बचा, यहाँ आपका दस ऐसा कैसे ही है, जीरो से जीरो कट गई आपकी दस दूनी बीस, तो इसका फाइनल आंसर क्या आ गया प्यारे बच्चों दो आ गया। कितना सिंपल सवाल है। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड बताऊंगा मैं आपको, उसके बाद एक एग्जांपल बताऊंगा। तो इन तीनों सवालों से आप हंड्रेड परसेंट सवालों को सीख जाओगे कैसे हल किया जाता है, कैसे सोल्व किया जाता है। यहाँ पे आपका प्यारे बच्चों वही है, भाग नहीं है। अपन क्या करेंगे गुणा, एक तो ये है गुणे में, एक ये संख्या गुणे में और एक ये संख्या गुणे, इन तीनों का आपको क्या करना है गुणा करना है अलग अलग। ध्यान समझना, अंश का अंश में और हर का हर में। दो का तीन में किया कितना आएगा आपका छः, उसके बाद पाँच का सात में किया कितना आएगा थर्टी फाइव। ये आपका माइनस और ये किसका प्लस, जिसमें कोई चिन्ह नहीं होता है वो प्लस का होता है, तो यहाँ प्लस है तो माइनस और प्लस क्या हो गया आपका माइनस हो गया। यहाँ पे भी ये माइनस है और ये प्लस है, क्या हो गया माइनस। इनका गुणा करेंगे, तीन का एक में किया तीन एकम तीन बटे छः का दो में किया कितना जाएगा आपका बारह प्लस इनका गुणा करेंगे क्योंकि यहाँ माइनस है ही नहीं, दो का एक में किया दो एकम दो अपॉन चौदह पंजे सत्तर। ठीक है ना प्यारे बच्चों, अब आपको क्या करना है काटना है। तो आप तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, ये कट गया, तीन का भाग एक में दिया, तीन के भाग बारह में, सॉरी तीन में दिया, तो एक बार में तीन का भाग बारह, तीन में दिया, चार बार में, मतलब काटने का मतलब दोनों ऊपर अंश और हर में समान संख्या से भाग देना है। यहाँ पे आप दो से काट सकते हो, दो एकम दो, ये कितना आएगा दो तिया छः और दो पंजे दस, पैंतीस दो सत्तर होता है आपका, ये कट गया आपका। अब ध्यान समझना, ये होगा माइनस छः बटे पैंतीस, Minus one upon four plus one upon thirty five. अब आपको क्या करना है, समान हर वाले संख्या को एक तरफ लिख लीजिए, minus six upon thirty five plus one upon thirty five और माइनस वन अपॉन फोर को एक साइड लिख दीजिए। इन दोनों को सोल्व करेंगे, अभी बताया मैंने हर समान है। यदि आपका हर समान है तो आप क्या कीजिए, हर ऐसा किसे लिख दीजिए थर्टी फाइव और अंशों को लिख दीजिए माइनस सिक्स प्लस वन। यहाँ आपका one minus one upon four है, सिक्स में से वन गया, कितना बचा आपका माइनस का फाइव, माइनस प्लस घटता है, माइनस का फाइव बचा, अपॉन में क्या है थर्टी फाइव, यहाँ माइनस वन अपॉन फोर ऐसा किसी लिख दिए। अब इसे वापस काट लेंगे अपन तो और सरल हो जाएगा आपका सवाल। क्या आएगा ध्यान समझना, पाँच एकम पाँच और पाँच सत्ते पैंतीस, क्या बचा माइनस का वन अपॉन सेवन और माइनस के बचा वन अपॉन फोर। ठीक है प्यारे बच्चों, अब यहाँ पे क्या करना है, इसे सोल्व कर लेंगे। सच्चू का अट्ठाईस क्रॉस गुना माइनस एक का चार में किया तो माइनस फोर माइनस ये माइनस सात एकम सात। अब इन दोनों को अपन ऐड कर लेंगे, ऐड करेंगे तो कितना आएगा सेवन और फोर इलेवन अपॉन ट्वेंटी एट। चिन्ह क्या है माइनस माइनस जुड़ता है, लेकिन चिन्ह किसका आता है माइनस का आता है। तो आपका दोनों सवाल क्लियर हो गया होगा प्यारे बच्चों, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस परिमेय संख्याओं के इस गुणजित गुणधर्मों के प्रयोग से अपन ने इन सवालों को सोल्व कर लिया है। सबसे पहले भाग होता है, फिर गुणा, फिर जोड़ घटाव कर सकते हो। अब एग्जाम्पल फाइव है प्यारे बच्चों, टू अपॉन फाइव गुणा minus three upon seven minus one upon fourteen minus three upon seven गुणा थ्री अपॉन फाइव। क्या करना है, इनका गुणा और इनका गुणा करना है। जो अपन ने फर्स्ट क्वेश्चन किया ऐसा कैसे आप इस सवाल को आपको स्वयं को सोल्व करना है। अगर आपका स्वयं को सोल्व कर लो और हा जाए, हल आ जाए, सही आंसर आ जाए तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल सवाल है। इन दो सवालों को जैसे मैंने किया ऐसे ही आप स्टेप बाय स्टेप इन सवाल को करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। बहुत ही आसान सवाल है। ठीक है प्यारे बच्चों, अब आपका है question number second. First question आपका कंप्लीट हो गया प्यारे बच्चों। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं अपन सोल्व। क्वेश्चन नंबर सेकंड है प्यारे बच्चों यहाँ पे कि निम्नलिखित में से प्रत्येक के योज्य प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है आपका, दूसरे का फर्स्ट क्वेश्चन है कि दो बटे आठ, दो बटे आठ का आपको योज्य प्रतिलोम ज्ञात करना है। अब दो बटा आठ टू अपॉन एट। ठीक है प्यारे बच्चों, योज्य प्रतिलोम क्या होता है ध्यान समझना। योज्य प्रतिलोम ऐसी संख्या होती है जैसे कि आपका ए बटा बी, मैं यहाँ पे आपका चूंकि करके लिख देता हूँ, ए बटा बी का योज्य प्रतिलोम, योज्य प्रतिलोम माइनस ए बटा बी होता है। क्या होता है, ए बटा बी होता है। समझ गए। किसी भी संख्या अगर अपन ए बटा बी और माइनस ए बटा बी को जोड़ें यहाँ पर, अगर ए बटा बी और ये क्या माइनस ए बटा बी, तो इनको हल करेंगे तो कितना आना चाहिए जीरो। तो आपको दो बटे आठ में ऐसी संख्या बतानी है जिनको अपन इन दोनों संख्याओं को जोड़े तो कितना जीरो आए, जीरो आए। तो जैसे कि आपका पाँच है, पाँच में अपन क्या जोड़ेंगे कि क्या आ जाए आपका जीरो आ जाए तो माइनस पाँच है, पाँच में माइनस पाँच जोड़ेंगे कितना आएगा, जीरो। ऐसे ही मतलब पाँच का योज्य प्रतिलोम क्या हो गया प्यारे बच्चों आपका माइनस पाँच हो गया, तो माइनस चिन्ह का गुणा करना है सिर्फ। दो बटे आठ है तो दो बटे आठ का योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा, का योज्य प्रतिलोम, इसका योज्य प्रतिलोम हो जाएगा प्यारे बच्चों आपका माइनस का दो बटे आठ। इन दोनों को अपन ऐड करेंगे तो कितना जाएगा आपका, जीरो आ जाएगा। इसमें आपका सेकंड क्वेश्चन है प्यारे बच्चों कि माइनस पाँच बटे नौ, क्या है, माइनस पाँच बटे नौ, माइनस पाँच बटे नौ का योज्य प्रतिलोम, योज्य प्रतिलोम। अब माइनस पाँच बटे आठ का योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों आपका माइनस पाँच बटे नौ, इसमें अपन क्या लगा देंगे, माइनस लगा देंगे, तो ये और माइनस माइनस क्या होगा, पाँच बटे नौ। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना जाएगा, जीरो हो जाएगा। यदि आपका माइनस प्लस है तो माइनस हो जाएगा और माइनस है तो प्लस हो जाएगा। परिमेय भिन्न जो आपकी भिन्न है परिमेय संख्या वो सेम रहेगी। समझ गए प्यारे बच्चों योज्य प्रतिलोम क्या होता है। थर्ड क्वेश्चन में आप आपको स्वयं बता दोगे क्या है, माइनस छः अपॉन माइनस फाइव का योज्य प्रतिलोम, दो योज्य प्रतिलोम। अब यहाँ पे आपका क्या होगा प्यारे बच्चों कि माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे क्या आपका बच्चा सिक्स अपॉन फाइव प्लस का, तो इसका योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा, माइनस का सिक्स अपॉन फाइव। बस चिन्ह माइनस चिन्ह का मल्टीप्लाई करना है, गुणा करना है, आपका योज्य प्रतिलोम कंप्लीट हो जाएगा। इसका फोर्थ क्वेश्चन है प्यारे बच्चों कि दो अपॉन माइनस नाइन का योज्य प्रतिलोम, योज्य प्रतिलोम, इसका योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, प्लस का दो बटे नौ, टू अपॉन नाइन प्लस का। बस आपको माइनस है तो प्लस कर दीजिए, प्लस है तो माइनस कर दीजिए, संख्या सेम रहेगी, परिभिन्न परिमेय भिन्न आपकी सेम रहेगी। फाइव क्वेश्चन है प्यारे बच्चों कि उन्नीस बटे माइनस छः का योज्य प्रतिलोम, आप स्वयं बता दीजिए क्या आएगा, प्लस के उन्नीस बटे छः, चिन्ह बदल दिया। तो ये होता है प्यारे बच्चों आपका क्या योज्य प्रतिलोम। उन दो संख्याओं का योग क्या आना चाहिए, योज्य प्रतिलोम का और संख्या का परिमेय भिन्न का योज्य प्रतिलोम का जीरो आना चाहिए। योग करिए तो जीरो आना चाहिए, वही आपका योज्य प्रतिलोम होता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है प्यारे बच्चों कि आपका एक है कि एक्स इक्वल दे रखा है ग्यारह अपॉन फिफ्टीन। सेकंड है आपका कि एक्स इक्वल दे रखा है माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन के लिए सत्यापित कीजिए, के लिए सत्यापित कीजिए। इसके लिए सत्यापित करना है कि minus minus x equal x होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, ये आपका सवाल है। अब अपन फर्स्ट क्वेश्चन को सोल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या रखेंगे, ग्यारह इलेवन अपॉन फिफ्टीन माइनस, ये माइनस लगाया, एक्स के स्थान पे लिख लिया इलेवन अपॉन फिफ्टीन इक्वल क्या है एक्स के स्थान पे इलेवन अपॉन फिफ्टीन। कितना सिंपल सवाल है। ये माइनस और माइनस चिन्ह का गुणा होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो आपका क्या जाएगा eleven upon fifteen equal eleven upon fifteen, ये दोनों आपका बराबर होगा तो ये सत्यापित हो गया। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे आपका सेकंड क्वेश्चन है, उसमें भी आपको क्या रखना है, minus minus x equal x. यहाँ पे आपको माइनस लगाया, ये माइनस एक्स, ये माइनस, ठीक है बच्चों, और आपका जो एक्स की वैल्यू है वो भी क्या है आपकी माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन ठीक है बच्चों, इलेवन इक्वल क्या जाएगा माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन। अब ये माइनस माइनस क्या होगा आपका प्लस हो गया, यहाँ क्या बचा माइनस का थर्टीन अपॉन सेवनटीन और इक्वल क्या माइनस का थर्टीन अपॉन सेवनटीन। तो यहाँ आपका ये आंसर आ गया, दोनों सत्यापित हो गए, दोनों बार इक्वल आ गए। ठीक है पर बच्चों, बहुत ही ईजी सवाल है आपका, एट्थ क्लास बहुत ही बेसिक गणित होता है, आपको यहाँ पे ये मैथ्स सीखना बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। आप जब बड़े बोर्ड एग्जाम की तैयारी करोगे टेंथ की ट्वेल्थ की, तो ये बेसिक मैथ्स आपका बहुत सहयोग करेगा। अब अपने बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हो चुका है, अब अपन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर है प्यारे बच्चों के गुणात्मक प्रतिलोम। क्या आ गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर की निम्नलिखित के गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। माइनस थर्टीन, फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि माइनस थर्टीन। अब गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है? ठीक है प्यारे बच्चों, गुणात्मक प्रतिलोम होता है प्यारे बच्चों व्युत्क्रम, क्या बोलते हैं व्युत्क्रम भी बोलते हैं उसे गुणात्मक प्रतिलोम को। तो वो होता है प्यारे बच्चों जिन दो संख्याओं को अगर अपन गुणा करें तो कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। क्या आना चाहिए, वन। जैसे कि आपका ध्यान से समझना, माइनस थर्टीन है, अब माइनस थर्टीन का गुणात्मक प्रतिलोम व्युत्क्रम, क्या बोलते हैं व्युत्क्रम तथा गुणात्मक प्रतिलोम, ये आप चीज जो होती है ये दोनों एक ही बात है। ठीक है बच्चों, व्युत्क्रम या गुणात्मक प्रतिलोम सेम होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, जैसे कि आपका है कि ए बटा बी, एक संख्या है कि ए बटा बी का गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम होता है प्यारे बच्चों बी बटे ए। इन दोनों का अगर गुणा करेंगे ए बटा बी का गुणा बी बटे ए का, तो ए से ए कैंसिल हो गया, बी से बी कैंसिल हो गया, क्या बचा आपका वन बचा। तो आपका जो अपन गुणात्मक मतलब इनका गुणा करने पर कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। तो प्रतिलोम का मतलब होता है उल्टा। अब यहाँ पे थर्टीन अपॉन थर्टीन लिखा रहा है माइनस का, तो इसके अपन अपन में अपन क्या लिख सकते हैं, वन। किसी भी परिमेय संख्या के बटे में किसी भी संख्या के बटे में अपन वन लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि वन का किसी भी संख्या में भाग देंगे तो वही संख्या आ जाती है। तो माइनस थर्टीन अपॉन वन का गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है, इसे पलट देंगे, उल्टा कर देंगे, चिन्ह नहीं बदलना है, चिन्ह का बदल दोगे तो आपका गलत हो जाएगा। वन अपॉन थर्टीन क्या होगा आपका माइनस, माइनस आप कहीं पे भी लगा सकते हो, यहाँ लगा सकते हो, बीच में लगा सकते हो, ऊपर भी लगा सकते हो। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आपका सेकंड क्वेश्चन और थर्ड क्वेश्चन समझोगे तो आप पूरा समझ जाओगे गुणात्मक प्रतिलोम या फिर व्युत्क्रम क्या होता है। अब अपना क्वेश्चन है वो यार बच्चों कि माइनस थर्टीन अपॉन नाइनटीन, ठीक है प्यारे बच्चों। अब इसका आपको क्या लिखना है, गुणात्मक प्रतिलोम का गुणात्मक, चिन्ह से अपने कोई मतलब नहीं है, बस इसे पलट दीजिए, अंश हर हो जाएगा और हर क्या हो जाएगा आपका अंश हो जाएगा। माइनस है तो थर्टीन अपॉन नाइनटीन को अपन ने नाइनटीन नाइनटीन अपॉन थर्टीन कर दिया, तो ये इसका क्या होगा गुणात्मक प्रतिलोम। तेरह से तेरह कैंसिल हो जाएगा, उन्नीस से उन्नीस उन्नीस से जाएगा अगर इनका गुणा करेंगे तो, और माइनस से माइनस भी कट जाएगा, तो वन प्लस का वन बच जाएगा। ठीक है प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर थर्ड है इसमें कि one upon five, one upon five का गुणात्मक प्रतिलोम। इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, वन अपॉन फाइव है तो इसे फाइव अपॉन वन लिख देंगे। अब फाइव अपॉन वन अपन क्या लिख सकते हैं, फाइव लिख सकते हैं, क्योंकि एक का भाग पाँच में देंगे तो पाँच हो जाएगा आपका। ये आपका फाइव आंसर आ चुका है। कुछ फोर्थ क्वेश्चन है प्यारे बच्चों आपका कि माइनस फाइव अपॉन एट गुणा माइनस थ्री अपॉन सेवन। अब इसे पहले सोल्व करेंगे, इस सवाल को पहले सोल्व करेंगे अपन और उसके बाद इसका गुणात्मक प्रतिलोम लिखेंगे। ध्यान समझना, अंश का अंश में गुणा होता है, हर कार में गुणा का नियम क्या चलता है। माइनस माइनस प्लस हो गया आपका, पाँच का तीन में किया कितना होगा पंद्रह अपॉन आठ का सात में किया कितना होगा फिफ्टी सिक्स, आठ सात छप्पन। इसका गुणात्मक प्रतिलोम कितना पंद्रह अपॉन छप्पन का गुणात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, इसका गुणात्मक प्रतिलोम हो जाएगा आपका, पलट दीजिए, छप्पन अपॉन पंद्रह। ये आपका आंसर। बहुत ही इजी, बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको सवाल समझ रहा हूँ, आप सवाल समझ रहे हो और सवाल सरल भी है। तो अब आपका क्वेश्चन नंबर फाइव तो है कि minus one upon minus two upon five. अब इनका मल्टीप्लाई करेंगे अपन, वन के अपॉन में क्या लिख सकते हैं अपन, वन लिख सकते हैं। मैंने बताया अभी किसी भी संख्या के बटे में आप वन लिख सकते हो। अब अंश का अंश में हर में गुणा होता है सबसे पहले चिन्ह का, माइनस माइनस क्या होगा आपका प्लस हो गया, प्लस लिखते ही नहीं है। एक का दो में क्या कितना होगा आपका दो, अपॉन में क्या आपका एक का पाँच में क्या क्या आएगा आपका फाइव आ गया। अब टू अपॉन फाइव मतलब दो बटे पाँच का गुणात्मक प्रतिलोम प्यारे बच्चों, गुणात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा आपका, इसका गुणात्मक प्रतिलोम हो जाएगा, पलट दीजिए, दो बटे पाँच क्या होगा पाँच बटे दो, टू अपॉन फाइव क्या होगा फाइव अपॉन टू। ये आपका आंसर प्यारे बच्चों। अब ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सिक्स क्वेश्चन है, माइनस वन, माइनस वन का गुणात्मक प्रतिलोम प्यारे बच्चों अब ध्यान समझना, माइनस वन के अपॉन में अपन वन लिख सकते हैं। अब इसे पलटेंगे तो वापिस से क्या आएगा आपका वन अपॉन वन ही आएगा माइनस का। तो माइनस वन का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है प्यारे बच्चों आपका माइनस वन ही होता है, समझ गए। वन का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है वन होता है, माइनस वन का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है वन ही होता है, माइनस वन। ऐसी संख्या जिसका गुणात्मक प्रतिलोम वही संख्या हो तो वो कौन सी संख्या प्यारे बच्चों वन है, ठीक है प्यारे बच्चों। तो ये आपका फोर्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बढ़ते हैं अपन कौन से क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, सॉरी फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है प्यारे बच्चों आपका कि निम्नलिखित प्रत्येक में गुणन के अंतर्गत उपयोग किए गए गुणधर्म का नाम लिखिए, इनमें कौन सा गुणधर्म उपयोग किया गया है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों आपका कि माइनस फोर अपॉन फाइव गुणा वन मल्टीप्लाई वन इक्वल है आपका वन मल्टीप्लाई माइनस का फोर अपॉन फाइव। अब यहाँ पे देखना, इसमें भी आप मल्टीप्लाई एक हो रहा है और यहाँ पे भी क्या हो रहा है मल्टीप्लाई एक, एक का किसी भी संख्या में गुणा करते हैं तो वही संख्या आ जाती है। यहाँ आपका माइनस फोर अपॉन सेवन ये आपका आंसर आएगा हल करने सोल्व करने पर। तो यहाँ पे कौन सा लगा आपका प्यारे बच्चों एक गुणा, एक गुणात्मक तत्समक। कौन सा लगा? एक गुणात्मक तत्समक, मतलब एक का गुणा किया गया, एक का गुणा किया आगे पीछे। जैसे कि आपका एक गुणा पाँच है और पाँच गुणा एक है, तो इसका पाँच का एक में गुणा करेंगे तो कितना आएगा पाँच, और यहाँ पे पाँच का एक में गुणा करेंगे फाइव का वन में करेंगे तो क्या आ जाएगा फाइव आ जाएगा। ठीक है प्यारे बच्चों, तो एक का किसी भी संख्या में गुणा करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, एक गुणात्मक तत्समक। यहाँ आपके सेकंड नंबर पे प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि minus thirteen upon seventeen multiply minus two upon seven equal minus two upon seven multiply आपका माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन। अब यहाँ पे देखना आपका ये मान लीजिए अपन ए मान लेते हैं और गुणा ये क्या होगा आपका बी। यहाँ पे इनने पहले टू अपॉन सेवन पहले लिख दिया, ये होगा बी गुणा, और यहाँ पे ए को अपन ने बाद में लिख लिया। तो ये कौन सा नियम बन गया प्यारे बच्चों आपका क्रम विनिमयता। ए गुणा बी और बी गुणा ए क्या होता है आपका ए और बी ही होता है। ए का बी में गुणा करेंगे क्या आएगा ए बी, और बी का ए में गुणा करेंगे तो भी आप ए बी लिख सकते हो या फिर बी ए बी लिख सकते हो। तो यहाँ पे कौन सा नियम लगा प्यारे बच्चों, क्रम विनिमयता। क्रम विनिमयता मतलब क्या किया उनने कि बस क्रम को बदला है। ठीक है प्यारे बच्चों, समझ गए होंगे आप। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड, अब यहाँ पे आप देखना minus nineteen upon twenty nine गुणित मल्टीप्लाई आपका ट्वेंटी नाइन अपॉन नाइनटीन, इसका क्या है, गुणात्मक प्रतिलोम है। क्या है प्यारे बच्चों, गुणात्मक प्रतिलोम है। अभी अपन ने कुछ पिछले क्वेश्चन में पहले क्वेश्चन में किया, ठीक है प्यारे बच्चों, दूसरे क्वेश्चन में तीसरे क्वेश्चन में किया। तो ये क्या है आपका, देखो ए बटा बी गुणा बी बटा ए, अभी बताया था मैंने, इनका गुणा करने पर क्या आता है आपका वन आता है। तो ये कौन सा हो गया प्यारे बच्चों, गुणात्मक प्रतिलोम। कौन सा नियम लगा यहाँ पे आपका, गुणात्मक प्रतिलोम नियम लगा। समझ गए होंगे प्यारे बच्चों। अब क्वेश्चन नंबर फाइव आपका कंप्लीट हो चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है प्यारे बच्चों आपका कि क्वेश्चन नंबर सिक्स लिख देता हूँ मैं कि सिक्स अपॉन थर्टीन को माइनस सेवन अपॉन सिक्सटीन के व्युत्क्रम, व्युत्क्रम से गुणा कीजिए, से गुणा कीजिए, इनका गुणा करना है प्यारे बच्चों। आपका सिक्स अपॉन थर्टीन है को सेवन अपॉन सिक्सटीन का व्युत्क्रम, तो माइनस सेवन अपॉन सिक्सटीन का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, व्युत्क्रम ही अपन बोलते हैं क्या, गुणात्मक प्रतिलोम, व्युत्क्रम या गुणात्मक प्रतिलोम इक्वल क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, अपन पलट देंगे माइनस का सेवनटीन अपॉन सेवन हो जाएगा ये। बस आपको क्या करना है, पलटना है। अंश हर हो चुका है और हर क्या होगा, अंश हो गया आपका, तो ये होगा व्युत्क्रम या फिर गुणात्मक प्रतिलोम। अब सिक्स अपॉन थर्टीन में आपको किससे गुणा करना है, सेवन अपॉन सिक्सटीन माइनस का व्युत्क्रम का, सॉरी गुणात्मक प्रतिलोम या फिर व्युत्क्रम का, तो इसका व्युत्क्रम क्या है माइनस सिक्सटीन अपॉन सेवन, इनका अपन क्या कर देंगे गुणा कर देंगे। ये आपका माइनस और ये क्या है प्लस है, क्या होगा प्लस माइनस माइनस, सोलह चक छियानवे होता है फिर अब नाइन्टी सिक्स अपॉन तेरह का साथ में करेंगे तेरह सौ इक्यानवे नाइन्टी वन, ये आपका फाइनल आंसर हो चुका है। फिर बच्चों बस इतना सा सवाल है आपका है, समझ गए होंगे आप कि कैसे अपन ने इस सवाल को सोल्व किया। अब क्वेश्चन नंबर सेवन लिखता हूँ मैं प्यारे बच्चों आपका कि क्वेश्चन नंबर सेवन है कि बताइए कौन से गुणधर्म की सहायता से आप वन अपॉन थ्री गुणा six upon four upon three को वन अपॉन थ्री गुणा सिक्स और इसके पूरे गुणे में आएगा आपका फोर अपॉन थ्री। ठीक है प्यारे बच्चों, अब इसमें बताना है कि कौन से गुणधर्म का उपयोग किया गया है। प्यारे बच्चों कितना इजी सवाल है ये, अब यहाँ पे ध्यान समझना। इसे मान लेते हैं अपन ए गुणा ये क्या होगा आपका बी गुणा सी इक्वल, यहाँ पे ये अब देखना प्यारे बच्चों ये होगा आपका ए गुणा बी ओ इंटू सी मल्टीप्लाई सी। अब यहाँ पे प्यारे बच्चों अपन ने कौन सा नियम लगेगा, तो यहाँ इसे बोलते हैं सहचर्य नियम। ए बी सी गुणे में आपका यहाँ पे बी और सी का गुणा करेंगे और उसमें जो आंसर आएगा उसमें किसका ए का गुणा करेंगे तो आपका सेम ही आएगा। इस तरह इस तरह आप इस तरह भी अपन ऐसे लिख सकते हैं, ए गुणा बी को अपन सी में गुणा कर सकते हैं, ए गुणा बी का जो मल्टीप्लाई आएगा उससे सी में करेंगे तो दोनों सेम संख्या होती है। इसे बोलते हैं अपन सहचर्य नियम। क्या होता है प्यारे बच्चों ये सहचारिता या फिर सहचर्य नियम। तो कौन से नियम से, गुणधर्म से, तो सहचारिता गुणधर्म से ये आपका क्या हो चुका है सोल्व हो चुका है। इसे क्या बोलते हैं सहचारिता नियम कहते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, बहुत ही इजी सवाल है। अब बढ़ते हैं अपन क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। बहुत ही इजी इजी सवाल है, मैं आपको समझाते जा रहा हूँ, आप समझते जाइए। Question number eight, question number eight है कि क्या minus one upon minus one one सही वन अपॉन एट का गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम एट अपॉन नाइन है। ठीक है बच्चों, अब अपन इसे सोल्व करते हैं तो minus one upon one sorry minus one सही वन अपॉन एट। ठीक है बच्चों, अब इसे अपन सोल्व करेंगे तो इसे मिश्र भिन्न है, इस मिश्र भिन्न को विषम भिन्न में कन्वर्ट करते हैं तो हर का ऐसा कैसे लिखा है आठ, आठ का गुणा एक में करेंगे, आठ एकम आठ और एक उसमें जोड़ते हैं, अंश आपका क्या होता है ऊपर की संख्या जुड़ती है, तो आठ और एक नौ कितना होगा नौ, ये माइनस चिन्ह आप कहीं भी लगा सकते हो, अपन लगा लिया ऊपर। अब ये माइनस नाइन अपॉन एट का गुणात्मक प्रतिलोम, ठीक है बच्चों, का गुणात्मक प्रतिलोम, इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या आएगा प्यारे बच्चों एट अपॉन नाइन, लेकिन माइनस का आएगा, और प्रश्न में दे रखा है कि एट अपॉन नाइन प्लस का, तो ये क्या इसका गुणात्मक प्रतिलोम नहीं है। क्या है प्यारे बच्चों गुणात्मक यहाँ लिख देता हूँ नहीं है, क्या आएगा, नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि इसका अपन ने सोल्व किया, मिश्र भिन्न को विषम भिन्न में कन्वर्ट किया तो ये क्या है, माइनस का नाइन अपॉन एट का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, एट अपॉन नाइन, लेकिन माइनस का रहेगा, तो ये आपका क्या है, गुणात्मक प्रतिलोम नहीं है। ठीक है प्यारे बच्चों, आप समझ गए होंगे कैसे अपन ने इस सवाल को सोल्व किया। क्वेश्चन नंबर नाइन भी सेम टू सेम सवाल है प्यारे बच्चों, ऐसा ही है कौन सा, question number nine. Question number nine बताता हूँ मैं आपको, नाइन लिखता हूँ प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कि तीन सही एक बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम जीरो पॉइंट थ्री है या नहीं है, आपको ये बताना है। अब कितना सिंपल सवाल सवाल है प्यारे बच्चों, अपन थ्री के अपॉन में क्या लिखेंगे, तीन का तीन में गुणा करेंगे नौ, नौ में एक जुड़ेगा आपका कितना होगा दस का गुणात्मक प्रतिलोम, ये आपकी संख्या हो गई गुणात्मक प्रतिलोम। इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या जाएगा प्यारे बच्चों आपका थ्री अपॉन टेन, पलट जाएगा, संख्या पलट जाती है, अंश हर हो जाता है और हर अंश हो जाता है। अब यहाँ पे आपको इस दस का अपन तीन में भाग देंगे क्योंकि यहाँ आपका पॉइंट में है, दस का अपन तीन में देंगे, टेन का थ्री में भाग देंगे तो क्या आएगा आपका, एक अंक बाद पॉइंट लग जाएगी, एक जीरो है तो, तो जीरो अपॉइंट थ्री है। क्या है, है। क्यों है, क्योंकि इसे अपन ने मिश्र भिन्न को विषम भिन्न में तोड़ा तो टेन अपॉन थ्री आया, इसका गुणात्मक प्रतिलोम होगा थ्री अपॉन टेन, तो इसे अपन ने डिवाइड कर दिया क्योंकि यहाँ पॉइंट में था, डिवाइड किया तो कितना जीरो पॉइंट थ्री, तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या है, जीरो पॉइंट थ्री है। ठीक है प्यारे बच्चों, ये मतलब सही है। ठीक है प्यारे बच्चों, आपको समझ में आ गया होगा कैसे अपन ने इस सवाल को सोल्व किया। अब बढ़ते हैं अपन प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। यहाँ अपन इसमें सोल्व करते हैं प्यारे बच्चों, कितना सिंपल से सवाल है, आपके ध्यान समझना। ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। प्यारे बच्चों ऐसी परिमेय संख्या बताना है आपको जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। व्युत्क्रम मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों, आपका ध्यान से समझना। ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई गुण व्युत्क्रम नहीं है। प्यारे बच्चों व्युत्क्रम क्या होता है आपका, गुणात्मक प्रतिलोमी व्युत्क्रम होता है। तो अपन जीरो क्या संख्या आएगी, जीरो। जीरो क्यों आएगा प्यारे बच्चों, क्योंकि जीरो एक ऐसी परिमेय संख्या है जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं होता है। जीरो का व्युत्क्रम क्या आएगा प्यारे बच्चों आपका, जीरो ही आएगा। क्या आएगा, जीरो का कोई व्युत्क्रम नहीं बनता है, क्योंकि जीरो के बटे में अपन एक लिखेंगे और इसका व्युत्क्रम निकालेंगे तो वन अपॉन जीरो हो जाता है। वन अपॉन जीरो आपका जीरो नहीं होता है, ये अनंत संख्या होती है, ये कोई संख्या ही नहीं होती है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो जीरो ऐसी संख्या है जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि परिमेय संख्या जो अपने व्युत्क्रम के समान है। ठीक है प्यारे बच्चों, परिमेय संख्या जैसे कि आपका लिखते हैं अपन वन, अभी अपन ने एक सवाल में सोल्व किया, मैंने बताया था आपको, जैसे कि अपन लिखते हैं वन, वन के अपन में क्या लिखेंगे वन, तो इसका व्युत्क्रम क्या आएगा प्यारे बच्चों आपका? वन अपॉन वन। तो वन का व्युत्क्रम क्या होता है? वन ही होता है। इसके बाद एक और संख्या माइनस वन, माइनस वन का व्युत्क्रम भी क्या होता है प्यारे बच्चों? अपन इसके बटे में अपन में क्या लिखेंगे? वन लिखेंगे, पलट जाएगा तो वन अपॉन माइनस वन, तो माइनस वन का अपन वन में भाग देंगे तो क्या जाएगा? माइनस वन हो जाएगा। तो आपकी वन और क्या माइनस वन, वन और माइनस वन परि, ऐसी परिमेय संख्या जिनका व्युत्क्रम भी क्या होता है उन वन और माइनस वन ही होता है, समान होता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि परिमेय संख्या जो अपने ऋणात्मक के समान है। ठीक है प्यारे बच्चों, अब जीरो क्या है? जीरो, जीरो ना प्लस का होता है ना माइनस का होता है, तो माइनस जीरो भी क्या होता है? जीरो होता है, और जीरो भी क्या होता है आपका? माइनस जीरो लिख सकते हो, क्योंकि जीरो ना माइनस होता है ना प्लस होता है, कुछ भी नहीं होता है, वो जीरो ही होता है, नील पोजीशन। ठीक है प्यारे बच्चों, समझ गए होंगे आप तीनों को सवालों को, एक शब्द में उत्तर है आपका। अब है अपन रिक्त स्थान की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, शून्य का व्युत्क्रम क्या होगा? शून्य का व्युत्क्रम अभी किया अपन ने, यहाँ ऐसी परिमेय संख्या इसका कोई व्युत्क्रम नहीं, जीरो, तो यहाँ पे क्या आएगा? नहीं, शून्य का कोई व्युत्क्रम नहीं होता है प्यारे बच्चों, समझ गए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड, एक संख्या तथा स्वयं के व्युत्क्रम के बराबर। अभी अपन ने किया एक, एक स्वयं के व्युत्क्रम के समान है। ठीक है बच्चों, एक और माइनस एक दोनों लिख देंगे। कौन सी संख्या है? एक तथा माइनस एक स्वयं के व्युत्क्रम के समान होती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि फाइव माइनस फाइव का व्युत्क्रम, माइनस फाइव का व्युत्क्रम फाइव के अपॉन में माइनस फाइव के अपॉन में वन लिखेंगे, ये पलट जाएगा तो क्या जाएगा? माइनस का वन अपॉन फाइव या फिर वन अपॉन माइनस फाइव, कुछ माइनस आपका वन में भी लिख सकते हो, फाइव में भी लिख सकते हो, बीच में भी लिख सकते हो। तो माइनस फाइव अपॉन वन का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा? माइनस वन अपॉन फाइव। ठीक है बच्चों, वन अपॉन एक्स का व्युत्क्रम, वन अपॉन एक्स का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? जैसे कि यहाँ पे लिखा है वन अपॉन एक्स, तो इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा? एक्स अपॉन वन, तो एक्स अपॉन वन में तो वन अपॉन में वन एक लिख ही नहीं सकते, तो इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा? एक्स, तो यहाँ क्या आ जाएगा? एक्स। ठीक है प्यारे बच्चों, दो परिमेय संख्याओं का व्युत्क्रम का गुणनफल हमेशा, प्यारे बच्चों दो परिमेय संख्याओं का जो गुणा करते हैं अपन तो हमेशा क्या आती है? परिमेय संख्या ही आती है। क्या आती है? परिमेय संख्या। जैसे कि आप पाँच एक परिमेय संख्या, उसका अपन तीन भी परिमेय संख्या, तो क्या आएगा? पंद्रह। तो पाँच का तीन में गुणा किया पंद्रह, तो पाँच भी आपकी परिमेय संख्या है, तीन भी आपकी परिमेय संख्या है और पंद्रह भी आपकी क्या है? परिमेय संख्या है। ठीक है बच्चों, और क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका कि किसी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम, जैसे कि आपका मान लो धनात्मक संख्या ले लीजिए कुछ भी छः, छः का व्युत्क्रम छः बटे पाँच ले लीजिए, छः बटे पाँच का व्युत्क्रम क्या आएगा? पाँच बटा छः। ये भी आपकी धनात्मक संख्या है, तो ये भी क्या रहेगी? आपकी धनात्मक संख्या ही रहेगी। तो आपका किसी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम क्या होता है प्यारे बच्चों? आपका धनात्मक ही होता है। क्या होता है? धनात्मक ही होता है। तो अब प्यारे बच्चों आप समझ गए होंगे पूरा chapter one point one, chapter one का वन पॉइंट वन। ठीक है प्यारे बच्चों, बहुत ही इजी तरीके से एक एक सवाल को मैंने आपको सोल्व करा दिया है। बढ़ते मिलते हैं अगले वीडियो में वन पॉइंट टू के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद। पढ़ाई को जारी रखिए प्यारे बच्चों, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।